omshanti. 16 अक्टूबर की श्रीवदन में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं कि धारणा स्वरूप द्वारा सेवा करके खुशी का प्रत्यक्ष फल प्राप्त करने वाले सच्चे सेवाधारी भव। पहले तो खुद के अंदर वो धारणाएँ होनी चाहिए जो कि हम औरों को सिखाना चाह रहे हैं, नहीं तो फिर हम पंडित बन जाते हैं। परमात्मा कहते हैं सेवा का उमंग रखना बहुत अच्छा है, लेकिन यदि सरकमस्टांस अनुसार सेवा का चांस आपको नहीं मिलता है तो अपनी अवस्था गिरावट व हलचल में ना आए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सेवा का चांस नहीं मिलता है तो ये नहीं कि आप किसी से ईर्ष्या करना शुरू कर दो या आप नाराज़ हो जाओ या आप रूठ जाओ। अगर ज्ञान सुनाने का चांस नहीं मिलता है लेकिन आप अपनी धारणा स्वरूप का प्रभाव डालते हो, मतलब कि आपका कैरेक्टर, आपका बिहेवियर, आपका रिस्पॉन्स सिचुएशंस में, कहते हैं ना कि किसी व्यक्ति का इंग्लिश में कहा जाता है कि if you want to know about a person you can only know him when he faces a situation. किसी के कैरेक्टर का तभी बदलता पता चलता है जबकि आप उसको किसी सिचुएशन में फंसा हुआ देखते हो या सिचुएशन को फेस करता हुआ देखते हो। नॉर्मल सिचुएशंस में तो हर इंसान नॉर्मल बिहेव करेगा, लेकिन जब बुरी सिचुएशंस आती हैं तब वो कैसे बिहेव करता है आपके साथ, दैट इज़ मोर इम्पोर्टेंट। तो धारणाएँ वही होती हैं। धारणा स्वरूप का प्रभाव डालते हो तो सेवा की मार्क्स जमा हो जाती है। धारणा स्वरूप बच्चे ही सच्चे सेवाधारी हैं। धारणा स्वरूप बच्चे ही सच्चे सेवाधारी हैं। उन्हें सर्व की दुआएँ और सेवा के रिटर्न में प्रत्यक्ष फल खुशी की अनुभूति होती है। धारणा स्वरूप बच्चे ही सच्चे सेवाधारी हैं, सिर्फ ज्ञान सुनाने वाले, कोर्स करवा देने वाले नहीं। परमात्मा कह रहे हैं, सीधी सीधी बात है। वो तो है, आप किसी की सेवा कर रहे हो अच्छी बात है, लेकिन धारणा स्वरूप होकर के आपने कोर्स कराया, आपने उनको समझाया, सेंटर कोर्स कराया, लेकिन आप किसी दिन सेंटर में मिले और आपका बिहेवियर उन्होंने गलत देखा जिसको आपने कोर्स कराया, आपका रिस्पॉन्स गलत देखा, आपके अंदर चिड़चिड़ापन देखा, ईगो देखा, क्रोध देखा, ईर्ष्या देखी आपके अंदर, तो फिर वो आपसे बेटर हो जाएँगे। उन्हें सर्व की दुआएँ और सेवा के रिटर्न में प्रत्यक्ष फल खुशी की अनुभूति होती है। क्यों खुशी की अनुभूति है? क्योंकि उन्होंने जो सोचा, जो बोला, वही वो करते हैं अपने जीवन में और वही वो औरों को बता रहे थे। omshanti.